हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है इस वीडियो में। और आज का ये प्रश्न है कि सबसे छोटा भिन्न कौन सा है, तो इन चारों में से बताना है कि सबसे छोटा भिन्न कौन सा है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमें वही लिखते हैं कि जो लिखा है प्रश्न में two by three, three by seven, four by five और फाइव बाई एट। तो सबसे पहले क्या करना है कि इन दोनों को कंपेयर करना है कि इन दोनों में से कौन छोटा है। जो छोटा है उसी को रखना है और जो बड़ा है उसको हटा देना है। तो क्या करना है कि इन दोनों में कंपेयर करना है। तो हम क्या करेंगे, उसको क्रॉस गुना करेंगे, यानी इसको इससे और इसको इससे, तो गुना करेंगे तो होगा टू इंटू सेवन और उधर हुआ three into three, two seven जो हुआ फोर्टीन और थ्री थ्री जो हुआ नाइन। तो छोटा है यह और ये क्या है बड़ा, तो हमें तो सबसे इधर लिखना है टू बाई थ्री और लिखना है थ्री बाई सेवन। तो यहाँ बड़ा हो गया, टू बाई थ्री बड़ा हो गया, तो यानी जो बड़ा होगा उसको हटा देना है, ये चला गया। और फिर हम इन तीनों को लिखना है जो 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 बच गया, तो बचा है अभी three by seven, four by five और फाइव बाई एट। तो ये फिर इन दोनों को कंपेयर करना है कि दोनों में कौन छोटा है, दोनों में कौन छोटा है। तो क्या करेंगे, फिर हम वही ट्रिक अपनाएंगे कि हम क्रॉस गुना करेंगे। तो होगा थ्री इंटू फाइव और उधर हुआ seven into four, seven into four. तो, तो क्या होता है कि थ्री फाइव जा फिफ्टीन होता है और सेवन फोर जाता है ट्वेंटी एट। तो इन दोनों में छोटा कौन है, फिफ्टीन छोटा है और ये बड़ा है। तो हम क्या है, इधर वाला छोटा है यानी थ्री बाई सेवन छोटा है, तो हम थ्री बाई सेवन को रखेंगे और फोर बाई फाइव को हटा देंगे। तो, तो अभी बचा क्या बचा कि थ्री बाई सेवन बचा और बचा फाइव बाई एट। क्या बचा, फाइव बाई एट। तो इन दोनों में हम फिर से कंपेयर करेंगे, क्रॉस गुना करके हम पता करेंगे कौन छोटा है। तो क्या करेंगे, थ्री इंटू एट और उधर है सेवन इंटू फाइव, तो होगा थ्री एट या ट्वेंटी फोर और सेवन फाइव या थर्टी फाइव। तो इन दोनों में छोटा कौन है, ट्वेंटी फोर ही छोटा है और ये क्या है, ये बड़ा है। तो इधर वाला बड़ा है यानी ये इधर वाला क्या है, छोटा है। तो थ्री बाई सेवन बड़ा है नहीं छोटा है, थ्री बाई सेवन क्या है, छोटा है, और four by eight, five by eight क्या है, बड़ा है। तो, तो सबसे छोटा भिन्न है वो है थ्री बाई सेवन। तो थ्री बाई सेवन ही सबसे छोटा भिन्न है। तो क्या इसके अनुसार होगा कि सबसे छोटा भिन्न थ्री बाई सेवन। तो यहाँ लिख देंगे सबसे छोटा, सबसे छोटा भिन्न, सबसे छोटा भिन्न हुआ थ्री बाई सेवन। इस तरह से आप लोग अपने मन से प्रश्नों को ले सकते हैं और बना सकते हैं। आप लोगों को के लिए जैसे एक और हम सवाल बनाते हैं, तो अपने मन से लेना है और उसको बनाना है। जैसे कोई भी चार ठो भिन्न ले लेना है तो अपने मन से, और आप लोग को होमवर्क भी देंगे कि आप लोग इसको समझ में आ रहे हैं कि नहीं, उसी में हमको पता चल जाएगा। और वीडियोस को समझ में आ रहा है कि नहीं आप लोग उसे ज़रूर बताइएगा। तो हम और एक उदाहरण लेते हैं। जैसे मान लीजिए कोई भी उदाहरण ले लीजिए, जैसे three by eight, nine by seven, four by six, four by six, two by three. चलिए इनमें से बताना है कि सबसे छोटा भिन्न कौन सा है। तो क्या करेंगे, हम वही ट्रिक्स अपनाएंगे। फिर से समझाने का मैं प्रयास कर रहा हूँ, एक बार ज़रूर देखिएगा कि होगा कि इसको गुना करेंगे, क्रॉस गुना करेंगे। क्या करेंगे, क्रॉस गुना, यानी इसको इससे और इसको इससे, तो होगा थ्री इंटू सेवन और हुआ नाइन इंटू एट, तो हो जाएगा थ्री इंटू सेवन हो जाएगा ट्वेंटी वन और नाइन इंटू एट होता है कितना होता है सेवेंटी टू। तो इनमें से छोटा कौन हुआ, यही वाला छोटा हुआ और ये वाला बड़ा हुआ। तो क्या करेंगे, जो छोटा है उसको हम रखेंगे, तो ये वाला इसको हम रखेंगे क्योंकि हम क्या, हमको छोटा भिन्न निकालना है, तो हम और जो बड़ा होगा उसको हम निकाल देंगे। तो हम अब अभी कौन है, अब छोटा हुआ कौन हुआ थ्री बाई एट और nine by five, nine by seven, ये क्या हुआ बड़ा हुआ। तो हम इसको हम रखेंगे और इसको हम हटा देंगे। तो लिखेंगे यहाँ पर थ्री बाई एट, फिर से लिखेंगे फोर बाई सिक्स और लिखेंगे टू बाई थ्री। फिर क्या करना है कि इन दोनों में कंपेयर करना है कि कौन छोटा है इन दोनों में से, ये छोटा है या ये छोटा है। जो छोटा होगा उसको हम रखेंगे और जो बड़ा होगा उसको हटा देंगे। तो क्या करेंगे कि इन दोनों में देखेंगे कि कौन छोटा है, तो फिर क्या करेंगे कि उसको क्रॉस गुना करेंगे। क्या करेंगे, क्रॉस गुना करेंगे, तो हो जाएगा थ्री इंटू सिक्स और हुआ एट इंटू फोर, तो हो जाएगा थ्री सिक्स जा एटीन और एट फोर जा थर्टी टू। तो इधर वाला छोटा हुआ यानी थ्री बाई एट छोटा हुआ और उधर वाला फोर बाई सिक्स क्या हुआ बड़ा हुआ। तो क्या करेंगे कि जो छोटा होगा उसको हम रखेंगे, यानी हम उसको अभी थ्री बाई एट को रखते हैं और फोर बाई सिक्स को हटा देते हैं।
तो अभी बचा थ्री बाई एट बचा और फोर बाई सिक्स भी तो बड़ा हो गया तो ये भी हट गया और हुआ टू बाई थ्री। और इन दोनों में कंपेयर करना है कि कौन छोटा है, तो हमें क्या करना है, क्रॉस गुना, यानी उसको वज्र गुणन भी उसे कहते हैं। क्या बोलते हैं, वज्र गुणन, वज्र गुणन भी इसे कहते हैं। तो क्या करेंगे, इसको हम वज्र गुणन करेंगे यानी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो होगा थ्री इंटू थ्री और होगा एट इंटू टू, तो होगा थ्री थ्री जा नाइन और एट टू जा सिक्सटीन, तो हो जाएगा थ्री बाई एट ये छोटा हुआ और टू बाई थ्री ये क्या हुआ, बड़ा हुआ। तो अतः सबसे जो छोटा हुआ क्या हुआ, थ्री बाई एट ही सबसे छोटा हुआ। तो यहाँ लिख देंगे कि अतः सबसे छोटा भिन्न थ्री बाई एट, अतः सबसे सबसे छोटा भिन्न, छोटा भिन्न, छोटा भिन्न क्या हुआ, थ्री बाई एट। इन चारों में से क्या है, छोटा है। इन चारों भिन्न से सबसे छोटा भिन्न है थ्री बाई एट। आप लोगों को होमवर्क के रूप में एक तो प्रश्न दे रहे हैं, आप लोग उसे बनाकर ज़रूर बताइएगा। Nine by six, two by seven, three by seven और फाइव बाई सेवन। तो इनमें से बताना है कि कौन सबसे छोटा भिन्न है। आप लोग कमेंट में ज़रूर उसका आंसर दीजिएगा और सब वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि हम लोग ऐसे ही वीडियो लाते रहेंगे और आप लोगों को हम लोग ऐसे प्रश्नों के बारे में हम चर्चा करते रहेंगे। तो कैसा रहा ये वीडियो, समझ में आया कि नहीं, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।